नमस्क्राइब दोस्तों फिर्जस भागता आपको एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Samsung A70S Mobile में आप यहाँ पे auto update की problem को कैसे fix कर सकते हैं तो कई लोग होते हैं यहाँ पे उनको update नहीं मिल पाता है वो कहते हैं कि हमें update नहीं मिला है कि अब update आएगा तो आहाँ पे क्या होता है कि कभी-कभी आपका auto update on होता है तो यहाँ पे आपका रातो रात update हो जाता आपको पता भी नहीं चलता है तो यहाँ पे अगर आपको update नहीं मिल रहा है और यहाँ पे auto update बंद करना है तो यहां पे दोनों setting आपको बताने वाली हूँ तो आपको चलिए चाने हैं यहां पे setting पे और setting पे जाने के बाद यहां पे आप scroll करेंगे और यहां पे आपको software update का option देखने को मिलेगा आपको इस पे click करना है तो यहां पे आपका last update आप देख सकते हैं 16 माई 2021 को हो चुका है एक बज़ के 16 a.m. यानि कि सुबे तो यहां पे auto update मेरा on था इस वज़े से यह सुबे के time अपडेट हो चुका है automatically तो यहां पे आपको automatic download over wifi को बंद कर देना है यहां से इसको बंद कर देंगे तो यहां पे आपकी जो problem है वो fix हो जाएगी और जब भी आपको update मिलेगा तो वहां पे आपका download और install का option देखने को मिल जाएगा और आपकी screen पे update आपको देखने को मिल जाता है ठीक है तो इस टाइब से आप अपने problem को fix कर सकते हैं तो I hope का इस यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा इसे टाइप के और इंट्रसिंग वीडियो देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहेगा चले मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक लिए न बश्कार